नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोरोना पीक पर है। एक दिन में 4000 से ज्यादा नए मामले अब मिलने लगे हैं, लेकिन बिहार में चुनाव होगा। चुनाव की घोषणा नहीं हुई है, वो तो अगले महीने होगी, लेकिन जब देश का मुख्य चुनाव आयुक्त विपक्ष के लाख मना करने के बाद यह कह दे कि चुनाव टाला नहीं जा सकता, वह तय शेड्यूल पर ही होगा, तो फिर उसके बाद बयानबाजी के लिए बचता कुछ भी नहीं है। बिहार में चुनाव की घोषणा अगले महीने सितंबर में होनी है और उम्मीद है कि चुनाव अक्टूबर नवंबर में हो जाएंगे। एक चैनल के साथ बातचीत में मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने साफ कर दिया है कि बिहार में विधानसभा चुनाव शेड्यूल के मुताबिक ही होंगे। यानी एक तरह से देखा जाए तो विपक्ष और बिहार की सबसे बड़ी पार्टी राजद द्वारा लगातार यह अपील किए जाने कि कोरोना काल में लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ ना करते हुए विधानसभा चुनाव को फिलहाल के लिए टाल दिया जाए, उस अपील को चुनाव आयोग ने लगभग खारिज कर दिया है। देश के मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा का कहना है कि कोरोना से सतर्कता बरतते हुए बिहार में चुनाव कराया जाएगा। आपको बता दें कि राजद नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने साफ कहा था कि वो और उनकी पार्टी बिहार के लोगों की जान से खेलकर चुनाव नहीं चाहते। वहीं एनडीए में शामिल लोजपा सुप्रीमो और चिराग पासवान ने भी तेजस्वी यादव की बातों का समर्थन किया था और कहा था कि अभी की परिस्थितियों में बिहार में चुनाव टाल देना चाहिए। राजद नेता तेजस्वी यादव ने यह भी कहा था कि अगर चुनाव आयोग को लगता है कि कोरोना कोई बड़ी समस्या नहीं है तो जिस तरह से परंपरागत तरीके से चुनाव होते आ रहे हैं, यानी रैलियां निकालना और लोगों को इकट्ठा कर जो भाषणबाजी होती है, उसकी उन्हें इजाजत मिलनी चाहिए। आपको बता दूं कि कोरोना की वजह से सरकार ने सभी सामाजिक राजनीतिक कार्यक्रमों पर पाबंदियां लगा रखी हैं। वहीं मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा का कहना है कि कोरोना से बचाव के लिए जो गाइडलाइन जारी की गई है उसका पालन करते हुए बिहार विधानसभा के चुनाव कराए जाएंगे। यानी चुनाव आयोग फिलहाल विपक्ष की कोई भी बात मानता नजर नहीं आ रहा है। मुख्य चुनाव आयुक्त ने बताया कि बिहार विधानसभा चुनाव को सुरक्षा के साथ कराने के लिए कई चीजें तय की गई हैं, जिसमें बूथों पर वोटरों की संख्या सीमित करना भी एक है। मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि एक बूथ पर मतदाताओं की संख्या अधिकतम 1000 फिक्स कर दी गई है, जबकि अभी ये आंकड़ा 1500 का है। राज्य के लिए तैंतीस हजार सात सौ संतानवे अतिरिक्त पोलिंग बूथ बनाने का फैसला किया गया है। यानी पहले जो बिहार में पोलिंग बूथ की संख्या लगभग बहत्तर हजार थी, वो अब बढ़कर लगभग एक लाख पांच हजार हो जाएगी। मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने कहा कि कोरोना संक्रमण की वजह से वोटर टर्नआउट प्रभावित ना हो, यानी ऐसा ना हो जाए कि जनता कोरोना के डर से घर में ही रह जाए और वोट डालने बाहर ही न निकले। इसके लिए एसएमएस, सोशल मीडिया, विज्ञापन और टीवी का चुनाव आयोग सहारा लेगी और लोगों को मतदान के बारे में जागरूक करेगी। देखिए, चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है। चुनाव कब कराना है, कैसे कराना है, किन परिस्थितियों में टालना है, यह निर्णय चुनाव आयोग को ही लेना होता है और इसके लिए वो स्वतंत्र है, एक स्वायत्त संस्था है वो। लेकिन सवाल भी अब कई खड़े हो सकते हैं, जैसे कि अब पहली बात यह है कि एक तरफ पिछले पाँच महीने से केंद्र सरकार और राज्य सरकार चिल्ला रही है कि घर में रहिए, बाहर मत निकलिए, भीड़ में मत जाइए। इसके लिए आपने लगातार लॉकडाउन लगाया और अब चुनाव आयोग पैसे खर्च करेगी कि नहीं नहीं, घर से निकलिए, भीड़ वाले लाइन में खड़ा होकर वोट दीजिए। बिहार में कोरोना छियासी हजार के पार है, लगातार मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी जारी है, लेकिन इसके बावजूद बिहार में चुनाव होगा। देखना होगा जब चुनाव की घोषणा होगी उस समय बिहार में कोरोना की स्थिति क्या रहती है। फिलहाल तो दयनीय ही नजर आती है। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।